हेलो दोस्तू कैसे हैं आप स्वागत है आपका वी ट्यूब सैक्ट चैनल पे दोस्तो जिम में वरकाउट के दोरान हाट टैक के मामले देज भर में बढ़ते ही जा रहे हैं हाट टैक का एक ऐसा ही मामला इन दौर से सामने आया है जहां एक होटल के मालिक की जिम में वर्काउट करने के दौरान हार्ट अटैक आने से मौत हो गई कुरोना बिमारी फैले के बाद लोग अपनी सेहत के प्रती जागरुक हुए है इस कारण जिम जाकर कसरत करने वाले लोगों की संख्या बढ़ी है लेकिन अब जिम में हार्ट अटैक आने के मामले भी लगातार सामने आ रहे है हालिया मामला इन दौर का है जहां जिम में कसरत करने के दौरान होटल मालिक की अचानक तबियत बिगड़ गई और वे बेहोस होकर गिर पड़े उन्हें तुरंत इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया लेकिन कुछ छड़ बाद ही उनकी मौत हो गई जिम में हुई इस घटना का वीडियो भी सामने आया है जो लगातार सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है मृतक की पहचान तिरपन वर्सी प्रदीप रगुवनसी के रूप में हुई है जो वरिंदावन होटल के मालिक थे वह रोजाना कस्ट के लिए जिम जाया करते थे आपको बता दें के मृतक रगुवनसी भाजपा के राष्ट्रिय महासचीव कैलास विजय वरगी के करीबियों में से एक थे पुलिस के अनुसार या घटना स्कीम नमबर 78 के गोल जिंकी है जहां होटल वरिंदावन के मालिक प्रदीप रगुवनसी को अटायक आया था डॉक्टरों ने उन्हें मृत खोशित कर दिया प्रदी प्रती दिन दो घंटे जिम में वॉक करा करते थे परिजनों के अनुसार कुछ दिन बाद ही उनके बेटे की शादी होने वाली थी इस घटना पर ह्रदर रोग विशे सके डॉक्टर एक पंचोलिया ने कहा कि जो लो व्यायाम करने से बचना चाहिए ऐसे लोगों के दिल में प्लेग बनने की आशनका अतिक होती है जब ऐसे व्यक्ति भारी व्यायाम करते हैं तो ये प्लेग तूट जाते हैं और खून के प्रवा में रुकावट बनने लगते हैं इस से अचानक दिल का दौरा पढ़ता है और मौत हो जाती है डॉक्टर पंचोलिया के अनुसार जिम में जाने से पहली व्यक्ति के ह्रदय की जाच करने वाले सिटी एंजियो जिम में होनी चाहिए शायद तब ऐसे मामलों में कुछ कमी आ सकती है अब आपको यह वीडियो कैसी लगी ये आप हमें कमेंट करकर बता धन्यवाद